हेलो दोस्तों वेलकम टू चेतना क्लासिस आपका अपना होम स्कूल आप सीखने जा रहे हैं हिंदी सुलब भारती स्टैंडर्ड एड्थ इंग्लिश मिडियम की पहली कवीता हे मात्र भूमी या आपकी पहली काई की फर्स्ट पोयम है हे मात्र भूमी मात्र भूमी का अर्थ है मदर लेंड तो यानि कि जहां पर हमने जन्म लिया है तो हमारी जन्म भूमी क्या है भारत मगर आप लोगों में से कुछ लोगों का कहना होगा कि हमने महाराष्ट्र में जन्म लिया है हाँ तो महाराष्ट्र को भी हम अपनी जन्म भूमी यानि की मात्र भूमी कह सकते हैं मगर अगर हम पूरे भारत के हिसाब से क्योंकि unity में हम सभी एक भारती हैं तो भारत के हिसाब से कहेंगे कि भारत हमारी मात्र भूमी है इस कविता को राम प्रसाद बिस्मिल जी ने लिखा है आए इनका परिचे देखते हैं इनका जन्म अठरासो संतानबे ताजहापुर उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनकी मृत्यू 1927 गौरकपुर उत्तर प्रदेश में हुई थी राम प्रसाद बिस्मिल जी भारत के महान स्वतंद्रता सेनानी ही नहीं बलकि उच्च कोटी के कवी अनुबादक बहु भाशाविद वसाहित्यकार भी थे आपने देश की आजादी के लिए अपने प्राणों की आहूती दे दी तो इन्होंने देश को आजाद कराने के लिए अपने प्राणों की बली चड़ा दी और इनकी बहुत ही प्रसिद रचना है सरफरोशी की तमन्ना राम प्रसाद बिस्मिल जी का बिस्मिल ये उनका उपनाम था और इसके अतिरीक्त राम और अज्यात इन नामों से भी उन्होंने कविताई लिखी है इनकी प्रमुक कृतिया है मन की लहर आत्मकथा आदी आईए पध्यसंबंधी परीचे देखते हैं प्रस्तुत कविता में क्रांतिकारी एवं स्वतंत्रता सेनानी कवी राम प्रसाद बिस्मिल जी ने मात्र भूमी के प्रती अपने प्रेम एवं भक्ति भाव को व्यक्त किया हुआ है राम प्रसाद बिस्मिल जी एक क्रांतिकारी और स्वतंत्रता सेनानी थे उनके अंदर भारत को लेकर अपनी मात्र भूमी को लेकर जो प्रेन था जो भक्ती भाव था उसको उन्होंने इस कविता में व्यक्त किया है यहां आपने मात्र भूमी की सेवा करने और देश हित में निचावर हो जाने की लालसा व्यक्त की है तो यहाँ पर बिस्मिल जी ने मात्र भूमी की सेवा करने की अपनी इच्छा को और देश हित के लिए यानि की देश की भलाई के लिए अपना सर्वस्व निचावर करने की लाल सा व्यक्त की है कि अगर देश को जरूरत पड़ती है तो मैं इस पर अपना सर्वस्व लुटा सकता हूँ तो आईए इनके देश प्रेम को यहाँ पर हम देखते हैं इस कविता के द्वारा ये मात्र भूमी तेरे चर्णों में शीष्णवाऊं मैं भक्ती भेट अपनी तेरी शरण मिलाऊं मात्र भूमी तेरे चर्णों में शीष्णवाऊं मैं भक्ती भेट अपनी तेरी शरण मिलाऊं माथे पे तू हो चंदन छाती पे तू हो माला जिवा पे गीत तू हो मेरा तेरा ही नाम गाऊं हे मात्र भूमी तेरे चर्णों में शीष्णवाऊं मैं भक्ती भेट अपनी तेरी शरण मिलाऊं जिससे सपूत उपजे श्री रामकृष्ण जैसे उस धूल को मैं तेरी निजसीस पे चढ़ाऊं हे मात्र भूमी तेरे चर्णों में शीष्णवाऊं मैं भक्ती भेट अपनी तेरी शरण मिलाऊं माई समूद्र जिसकी पदरज को नेत्य धोकल करता प्रणाम तुझको मैं वे चरण दबाऊं हे मात्र भूमी तेरे चर्णों में शीष्णवाऊं मैं भक्ती भेट अपनी तेरी शरण मिलाऊं सेवा में सेरी माता मैं भेद भाव तजकर वह पुन्य नाम तेरा प्रति दिन सुनू सुनाऊं हे मात्र भूमी तेरे चर्णों में शीष्णवाऊं मैं भक्ती भेट अपनी तेरी शरण मिलाऊं तेरे ही कामाऊं तेरा ही मंत्र गाऊं मन और देह तुम पर बलिदान मैं जाऊं हे मात्र भूमी तेरे चर्णों में शीष्णवाऊं मैं भक्ती भेट अपनी तेरी शरण मिलाऊं इस तरह से राम प्रसाद बिस्मिल जी ने भारत माता के प्रती अपने प्रेम को अपने भक्ती भाव को बड़े ही सुन्दर शब्दों में व्यक्ति किया है आईए अब इसका अर्थ समझते हैं हे मात्र भूमी तेरे चर्णों में शीष्णवाऊं तो यहां कभी कहते हैं कि हे मात्र भूमी हे भारत भूमी तेरे चर्णों में मैं अपना सीस नवाऊं अपना सर जुकाऊं मैं भक्ती भेट अपनी मैं आपके लिए एक भेट लाया हूँ कैसी भेट भक्ती की भेट मैं देश के प्रती अपने मन में जो भक्ती है उस भेट को आपको अर्पित करने के लिए आया हूँ तेरी शरण मिलाऊं, आपकी शरण में मैंने अपने भक्ती के भाव को अरपित किया हुआ है अगली लाइन में विस्मेल जी कहते हैं कि हे मात्र भूमी, हे भारत भूमी तुम्हारे चरणों की धूल मेरे माथे पर चंदन के रूप में सोभाए मान रहे चंदन की रूप में हमेशा वो मेरे माथे पर तिलक का काम करे और मेरी छाती पर जो माला हो वो भी तुम्हारी ही हो यानि कि तुम्हारी मिट्टी से उगे हुए जो पौधे हो उन पर जो फूल खिले हैं उनी फूलों की माला मेरी छाती पर सजे यानि कि जब मैं वीरगती को प्राप्त हो जाओं तो मेरी छाती पर जो फूल चढ़ाये जाए मेरे शरीर पर जो फूल चढ़ाये जाए वो भी तुम्हारी मिट्टी के ही हो अपनी मात्र भूमी के गीत ही मेरी जिवा पर जिवा यानि की जीब मेरी जीब पर हमेशा जो गीत हो वो मेरी भारत भूमी, मेरी मात्र भूमी का ही हो ऐसा वो अपनी मात्र भूमी से कहते हैं कि तेरा ही नाम में हमेशा गाउं जिससे सपूत उपजे कभी कहते हैं कि हमारी भारत भूमी हमारी मिट्टी में जो सपूत सपूत का मतलब होता है अच्छे पुत्र तो जो सपूत उपजे कैसे है वो राम कृष्ण जैसे तो जिस भारत भूमी पर राम जी जैसे कृष्ण जी जैसे सुपूत जन्म लेते हैं तो उस धूल को मैं अपनी निज यानि की अपनी तीस अपने सिर पे धारन करूँ अपने सिर पर मैं उस धूल को चड़ाओं किस माता की धूल को जिस पर रामकृष्ण जैसे सुपुत्र जन्म लेते हों कभी कहते हैं माई समुद्र जिसकी पद रज को नितिध होकर माई यानि की भारत माता भारत माता का जो दक्षिनी छोर है अब भारत का मैप देखिए तो उसका जो दक्षिनी छोर है वो महासागरों से घिरा हुआ है तो ऐसा प्रतीत होता है जैसे समुद्र भारत माता के चरणों को पद यानि की चरण उनके चरण कमलों को उनके चरण कमलों में जो रज यानि की धूल लगी हुई है उसे नित्य धोता है तो कभी क्या कह रहे हैं कि भारत माता के चरणों को समुद्र हर रोज ध होता है करता प्रणाम तुझको और उसे धोकर प्रणाम करता है मैं वे चरन दबाऊं तो मैं भारत माता के उन चरनों को दबाऊं जिसे समुद्र हर रोज धोकर प्रणाम करता है सेवा में तेरी माता मैं भेद भाव तज कर वह पुन्य नाम तेरा प्रति दिन सुनू सुनाओ फिर कवी कहते हैं कि हे मात्रभूमी मैं हमेशा आपकी सेवा करता रहूं और इसमें जो भेदभाव हैं क्योंकि भारत में कई धर्म जाती और भाशा के लोग रहते हैं तो उन सभी भेदभाव को तज कर यानि कि छोड़ कर उन भेदभाव को छोड़ कर मैं यह पुन्य नाम तेरा भारत का जो पुन्य नाम है प्रति दिन सुनू और सुनाओ हर रोज मैं भारत की जहजेकार को सुनू और लोगों को सुनाओ कि हमारे भारत में किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता है सभी अनेकता में एकता की शक्ति को बनाए रखते हैं तभी कहते हैं अगली लाइन में तेरे ही काम आऊं मात्रभूमी से कहते हैं कि हे मात्रभूमी मेरा जन्म कुछ इस प्रकार हो कि मैं हमेशा तेरे ही काम आऊं और तेरे ही मंत्र को मैं गाऊं, यानि कि भारत के गुणगान को ही मैं हमेशा गाऊं, मन और देह, मेरा मन और मेरा शरीर, तुम पर बलिदान मैं जाऊं, सब कुछ मेरा सर्वस्व, पूरी तरह से मैं समर्पित करता हूं, अर्पित करता हूं, और उसके लिए मैं अपना बलि प्लीज आप जितना जादर से जादर हो सके हमारे इस चैनल को वोग तक पहुचाईए अपने फ्रेंड्स में फैमली मेंबर्स को ये वीडियो शेयर कीजिये लिंक भेजिये ताकि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सके अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आप इस चैनल पर नए है तो आज ही सब्सक्राइब करें आपका अपना चेतना क्लासिस यूट्यूब चैनल और आने वाली सभी वीडियो लेक्चर्स की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन जरूर और हाँ कमेंट करना ना भूलें क्योंकि आपके कमेंट सी हमारा मोटिफिशन है तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में